आप देख रहे हैं MNS news, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, ये MNS news network और आप देख रहे हैं MNS news TV. मैं हूं आपके साथ शुभांगी। तो आइए देखते हैं आज की कुछ खास खबरें। अजित पवार के साथ मीटिंग में क्या क्या हुआ, शरद पवार ने किया खुलासा। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष शरद पवार और उनके बागी भतीजे अजित पवार के बीच शनिवार की देर शाम पुणे में एक सीक्रेट मीटिंग हुई थी। इसको लेकर महाराष्ट्र की राजनीति में घमासान मच गया है। इस मुद्दे पर रविवार को शरद पवार ने कहा कि कुछ शुभचिंतक उन्हें मनाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन मेरी पार्टी NCP कभी भी भाजपा के साथ नहीं जाएगी। राजनीति भाजपा के साथ फिट नहीं बैठती। शरद पवार महाराष्ट्र के सोलापुर जिले के सांगोला में पत्रकारों को संबोधित करते हुए ये बात कही। उन्होंने कहा कि भाजपा के साथ कोई भी जुड़ाव राकांपा की राजनीतिक नीति में फिट नहीं बैठता है। उन्होंने यह भी कहा कि NCP के राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में यह स्पष्ट कर रहा हूं कि मेरी पार्टी भाजपा के साथ नहीं जाएगी। हमारे रूप में बदलाव चाहते हैं शुभचिंतक। शरद पवार ने भतीजे अजित पवार गुट की तरफ इशारा करते हुए कहा कि हमसे कुछ लोगों ने एक अलग रुख अपनाया है। हमारे कुछ शुभचिंतक यह देखने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या हमारे रुख में कोई बदलाव हो सकता है। यही कारण है कि वे सौहार्दपूर्ण चर्चा करने की कोशिश कर रहे हैं। अजित से मिलने में बुराई क्या है? शिवसेना भाजपा सरकार में शामिल अपने भतीजे और डिप्टी सीएम अजित पवार के साथ शनिवार को हुई सीक्रेट मीटिंग के सवाल पर शरद पवार ने कहा कि मैं आपको बता दूं कि वह मेरे है। अजित पवार मेरा भतीजा है और भतीजे से मिलने में क्या बुराई है। यदि परिवार का कोई वरिष्ठ व्यक्ति परिवार से किसी अन्य सदस्य से मिलना चाहता है तो इसमें कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। NCP प्रमुख ने यह भी कहा कि लोग राज्य की सत्ता महाविकास अघाड़ी को सौंपेंगे, जिसमें शिवसेना, राकांपा और कांग्रेस शामिल है। देवेंद्र फडणवीस के साथ साझा किया मंच। शरद पवार ने रविवार को दिवंगत विधायक गणपतराव देशमुख की प्रतिमा का अनावरण करने के लिए सोलापुर जिले में महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री और भाजपा नेता देवेंद्र फडणवीस के साथ मंच साझा किया। अजित पवार ने पिछले महीने शिवसेना बीजेपी सरकार में उप मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी, जबकि उनका समर्थन करने वाले NCP के 8 विधायक ने मंत्री पद की शपथ ली थी। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर। हिमाचल में फिर कुदरत की मार, लैंडस्लाइड में दबा मंदिर। हिमाचल में पिछले 60 घंटों से मौसम का सितम जारी है। इसी क्रम में राजधानी शिमला में आज सोमवार को बड़ा हादसा हो गया। सोमवार सुबह 7 बजे बारिश के कारण हुए लैंडस्लाइड से शिव मंदिर को चपेट में ले लिया। सावन का सोमवार होने के कारण मंदिर में भक्तों की भारी भीड़ थी। इसमें मंदिर में मौजूद 30 से ज्यादा लोग दब गए। अब तक 5 जनों के शव निकाले जा चुके हैं। मौके पर एनडीआरएफ और एसडीआरएफ की टीम बचाने और राहत अभियान में जुटी हुई है। सीएम बोले, हमारी प्राथमिकता जिंदगियां बचाने। वहीं मलबे में दबे व्यक्ति ने रिश्तेदारों को फोन कर जल्द रेस्क्यू करने की बात कही है। इस बीच सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू भी घटनास्थल पर पहुंचे। उन्होंने कहा कि स्थानीय प्रशासन मलबे को हटा रहा है, फंसे लोगों को निकालने की कोशिश की जा रही है। एसडीआरएफ, एनडीआरएफ और सेना बचाव अभियान चलाने और लोगों की जान बचाने के लिए मौके पर मौजूद है। मैंने मंडी में अपना पूर्व निर्धारित कार्यक्रम रद्द कर दिया। 15 अगस्त का स्वतंत्रता दिवस कार्यक्रम हमेशा की तरह चलेगा, लेकिन हमारी प्राथमिकता जिंदगियां बचानी है। सोलन में बादल फटने से 7 की मौत। हिमाचल के सोलन के जादौन गांव में बादल फटने से 7 लोगों की मौत हो गई है, 3 लोग लापता है। पिछले 24 घंटों में हिमाचल प्रदेश में लगातार बारिश के कारण भूस्खलन हुआ है, जिसमें शिमला चंडीगढ़ मार्ग सहित कई सड़क बंद हो गई है। कंडाघाट के सब डिविजनल मजिस्ट्रेट सिद्धार्थ आचार्य ने कहा, सोलन के कंडाघाट उपखंड के जादौन गांव में बादल फटने की घटना के बाद 5 लोगों की मौत हो गई, 3 लापता हो गए हैं और 5 को बचा लिया गया है। अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर MNS news TV download करें। इंस्टा, लीक, ट्विटर, हाईकुक, फेसबुक और कई सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। आप हमारे चैनल को लाइव भी देख सकते हैं। www.mnsnewstv.com पर। फिलहाल वक्त हो चला है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। बने रहिए MNS news TV पर। नमस्कार।
ये है MNS news network और आप देख रहे हैं MNS news.